ये देखिए दोस्तों ये मेरा बेहन सदना का गाज में चाहर रही है दोस्तों ये हो गिया है इसको निकाल लेते हैं गुड मॉर्निंग दोस्तों मेरा नया ब्लॉग पे आप सभी का स्वागत है मैं आसा करती हैं आप सभी अच्छे होंगे स्वास्त होंगे मैं अब तबियत प्राइज थो ठीक है लेकिन अब मम्मी का तबियत खड़ाब हो गया है मम्मी के यह डॉक्टर दिखाने के लिए घर में हम है पापा है बहन है और चलिए मैं दिखाती हूं कि मैं अब क्या करूंगी दोस्तों घर के बाहर निकल गया है सजना को हिंदी में सहजन भी बोलते हैं यह देखिए दोस्तों यह मेरा बेहन सजना के गाज में चैर रही है अभी तो सजना हुआ नहीं है इसका फूल को तोड़ेगी देख सकते हैं कैसे चयर रही है देखिए दोस्तों किसे कर रही है देखिए दोस्तों रिया तोर रही है हम सजेणा का गात में गूश गए है इसको देखिए के बंदमास में मैं पेल को देखिए दोस्तों हम इसको पर तोर के दिखाते हैं अब सजना का फूल पूल ऱ्सको इनगा ह네 हम खाल देखिप कर दो कर दो कर रहा है कि मैं बहुंड अगा दो कि दो फूसा तोल लेंगा लोग इस तरह से कि अश्जासरी दोस्तों इसलिए वाज आ रहा होगा यह देखिए दोस्तों मैं बहुना पीसे रही है अब पिछे जौने में फुस्ट पूस्ट कर रही थी अब देखिए इसको किसको दिसको यह सजना का फूल अच्छा लगता है खाने में बताइए कमेंट में दोस्तों यह फूल सब तोल रहे हैं इस तरह से दोस्तों यह सारा फूल हम लोग तोल लेंगे तो आपको दिखाते हैं है दोस्तों इसको अच्छा से धो लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं दोस्तों हम सो के उठ चुके हैं हम सो गए थे इसलिए हम सजना का फुल का पकोड़ी नहीं बना पाए हैं इसलिए अभी हम बनाएंगे यह देखिए हम सब इसको तोर के पानी में डाल के रख दिये थे कैसे है आप लोग आशय करते हैं अच्छे ही होंगे आज हमें से घर आए हैं हम फकुरी बना रह दखें तक दायए हैं मनाई भी नहीं है अब इसको लेकर जा रहे हैं अपने घर ने घर पर लेकर जाएंगे dauर और और किसे मिला ना हम आपको घर को जा कर बता हैं हेलो हम ढाटी गजह राहे हैं यह देखिए बाबु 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 देखर कैरे बाबु हलो हलो तरह है हलो है व्युट पी्ट आर लिग्द hadnर डते हम वहotom अगर हम बनक बहु요 के दोस्तों हम इसको अच्छा से धो लिये हैं अब हम इसमें डालेंगे फ्याज अग्रिंचीली दोस्तों हम प्याज और ग्रीन चिली डाल दिये हैं छोड़ा के इसमें डालेंगे यह यह है आपका चावल और मसूर का डाल, इसको भीगा कर लग दिये थे पहले दो घंटा, इसके बाद इसको पीस लिए है, इसको डालेंगे इसमें, इस सारा डालेंगे इसमें, गोबिंदर कुख चावल होता है ना, उसको डालेते हैं, फुलाने के दो घंटा, इसमें डालेंगे नमाख, यह हल्दी पाउडर, और बेशन, और दोस्ते से बेशन भी डालेंगे, बेशन थोरा से डालना जादा नहीं, अब इसको अच्छा से मिलाएंगे, चावल को जो पीसे थे और दाल को उसी से ही हो जाएदा, बेशन थोरा से लगता है, दोस्ते इसमें पानी डालने हैं, कोई ज़र्वती नहीं परेगा, क्योंकि वो जो धोए थे ना, सरिमा का फूल तो उसमें पानी था हलकाल का उसी से हो गया है, इसमें अभी नमक डालने हैं तो और पानी भी छोड़ सकता है, यह हो चुका है, इसको 15 मेर के ढखके रख देंगे, उसके बाद इसको तेल में तलेंगे, दोस्तों मेरा तेल गरं हो गया है, दोस्तों मैं बहुत चिला रही है दोस्तों, अबनाट पर तेल में पर शिला रही है दोस्तों, दोस्तों खाने हैं बहुत तेश्टी होता है सचना का फूल आपी घर में बनाईए मेरा रेसीपिक ऐसा लगा कमेंट में बताईएगा लाइक, सब्सक्राइब, सेयर करिए देखिये दोस्ते इसको निकालने के बाद ये अलग हो जाएगा एक तरफ कहोगया है एक तरफ कहोड़ा है दोस्ते ये वह गया है इसको निकाल लेते हैं अब यह दुसरा डालेंगे यह दुसरा डाल रहे हैं दोस्तों दोस्तों इसका सब्जीवी बनता है फुल का दोस्तों इधर का हो गया है देखिये दोस्तों यह हो रहा है दोस्तों यह हो गया है इसको निकाल लेते हैं अब बताईएगा कमेंट में कैसा लगा में रेसिपी आप घर पे बनाईए बहुत अच्छा लगता है प्लीज दोस्तों कमेंट करिएगा सेयर करिए सिस्क्राइब करिए देखिये दोस्तों प्लेट में निकाल लिये हैं थोड़ा साही स्वास था इसी दोस्तों वीडियो अच्छी लगती लाइक सेस्क्राइब शेयर करिए अच्छे लिए इतना ही धन्य बात आपको नेक्स वीडियो में मिलते हैं